हाय दोस्तों, आज हम जानेंगे PULSar 125 बाइक में BS6 Pulsar 125 bike में थ्रोटल बॉडी लगता है CORBURETTOR. तो ये हम जानते हैं कि PULSar 125 BS6 में क्या लगता है, क्योंकि BS6 bike में कुछ में CORBURETTOR भी लगता है और कुछ में थ्रोटल बॉडी भी लगता है। तो आइए हम जानते हैं PULSar 125 के बारे में कि उस बाइक में CORBURETTOR लगता है या थ्रोटल बॉडी। तो आइए शुरू करते हैं हम लोग। देखिए ये PULSar 125 में लगने वाला पार्ट है, तो इसको हम खोल कर चेक करते हैं कि इसमें क्या लगा हुआ है और क्या पार्ट नंबर का होता है। देखिए ये पार्ट नंबर लिखा है DH बारह बारह सड़सठ। ये PULSar 125 बाइक पे लगता है BS6। तो इसमें देखिए लगता है DH बारह बारह सड़सठ कार्बोरेटर। देखिए PULSar 125 BS6 bike में CORBURETTOR लगता है 125 सीसी में। 150 सीसी अगर है तो उसमें तो थ्रोटल बॉडी लगता ही है। ठीक है, आइए हम खोल कर चेक करते हैं इसमें। देखिए CORBURETTOR है PULSar 125 BS6 का। ठीक है, अंदर देखिए दिख रहा है पिस्टन। ये पिस्टन जब चलता है तब आगे जो है कि CORBURETTOR में तेल जाता है और गाड़ी चलती है। ये सब देख लीजिए क्या क्या चीज़ लगा हुआ है इसमें। ये दो देखिए ऑटो चोक है। ये आपका देखिए एयर सोलोनॉइड वाल्व है, ये भी अलग से चेंज होता है आपका, ये भी अलग से चेंज होता है, ये भी अलग से चेंज होता है। ये देखिए आपका CORBURETTOR हो गया। यही CORBURETTOR अब BS6 गाड़ियों में 150 सीसी में CORBURETTOR की जगह 150 सीसी बाइक से ऊपर जब जाएंगे 150 या 100 उसको, उसके ऊपर तो CORBURETTOR बंद कर दिया गया है।
अब बजाज बाइक में 125 या उससे नीचे रहेंगे तो सभी गाड़ियों में CORBURETTOR लग के आ रहा है, bs6 में भी अभी, तो इस चीज़ को ध्यान देंगे। और bs6 125 और 125 जो है कि बी एस फोर में भी CORBURETTOR ही लगता है। ठीक है दोस्तों, तो देखिए CORBURETTOR हो गया। तो और भी किसी वीडियो के लिए अगर किसी पार्ट के बारे में जानना चाहते हैं, बजाज संबंधित कोई भी बाइक हो, किसी पार्ट के बारे में जानना चाहते हैं, कोई पार्ट नंबर जानना चाहते हैं तो कमेंट करें। नीचे व्हाट्सअप नंबर भी मिलेगा, उस पर व्हाट्सअप भी करें। ठीक है दोस्तों, तो आज के लिए बस इतना ही। फिर अगले वीडियो में मिलेंगे थ्रोटल बॉडी या किसी और चीज़ को लेकर। धन्यवाद।